तो फ्रेंड्स, ये है तुरई, यानी इसको गिलकी भी कहा जाता है और हमारे यहाँ इसको नेनुआ बोलते हैं। तो चलिए इसको आज हम थोड़ा अलग तरीक़ा से बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने दही लिया है, उसमें मसाले डाल देते हैं। तो एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाला, फिर और लास्ट में हल्दी का पाउडर डालकर इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, हमने इसको अच्छे से मिक्स करके इसका अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। अब हम इधर जो तुरई है उसको छील लेंगे और फिर हम इसको कद्दूकस कर देते हैं। तो ये देखिए, हम इसे कद्दूकस कर देते हैं। थोड़ा जो मोटे साइड का जो है ना कद्दूकस करने वाला, उस उस तरफ से हम करेंगे। तो आप सब देख सकते हैं मैंने कद्दूकस कर लिया है। और चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। सरसों का तेल मैंने यहाँ पर डाला है और इसी में हम साथ ये आलू मैंने काटा है, जो इसको हम फ्राई करेंगे सरसों के तेल में। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने गोल गोल जैसा आलू को काटा है। आप अपने मनपसंद तरीके से काट सकते हैं आलू को। और मैंने हल्का सा नमक डाला है आलू में, क्योंकि नमक डालने से जो आलू होते हैं ना थोड़ा जल्दी पक जाते हैं। तो ये देखिए, आलू भी हमारा फ्राई हो चुका है और साथ ही हमने आलू निकाल लिए हैं। और बाकी बचा हुआ तेल में हम जीरा डाले हैं और लहसुन, साथ ही प्याज डाल देते हैं। और ये हम फिर इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। गोल्डन होने तक इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो ये हमारा प्याज भी भून चुका है। साथ ही इसमें हम कसूरी मेथी डाल देते हैं। इससे इस सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो चलिए, जो हमने दही का पेस्ट बनाकर तैयार किए थे ना, तो वो डाल देते हैं प्याज में और साथ ही इसको अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए, मसाले ना बहुत अच्छे से भून जाता है तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो कोशिश करें मसाले बहुत अच्छे से भुने होने चाहिए। और ये जो कटोरी में थोड़ा सा मसाला लगा था ना, उसी में हमने पानी डालकर मसाले में डाल दिए हैं और इसको अच्छे से पकाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि मसाले इतने अच्छे से भुने हैं कि ऊपर ऊपर तेल दिख रहा है। अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे जो हमने तुरई को कद्दूकस किए थे ना, वो डालकर इसको अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमने अच्छे से भून लिया है। और अब हम लास्ट में डाल देंगे ये जो हमने फ्राई किए थे आलू ना, उसे डाल देते हैं। और डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब लास्ट में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो ध्यान रखें कि हमने जब आलू फ्राई कर रहे थे उस समय भी हल्का सा नमक डाले थे, तो उस हिसाब से अपना स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। अब पानी डालकर इसको हम पकाएंगे। तो ये देखिए, हमने सब्जी को बहुत अच्छे से पका लिया है और सब्जी काफ़ी अच्छे से तैयार हो गई है। बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा इसमें पानी भी नहीं है। तो ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो गई है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप कि आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में।